नमस्कार दोस्तो आज का ये वीडियो लेके आ रहे हैं गुजर डेरी फारम से करनाल से गाउं वगेरा का सारा कुछ डिटेल से जनकरी अपा बाई साब से लेंगे और देखिए दोपेर के बाद का टाइम है और बैसे बहुत ही खूबसूरत आपको दिखाई दे रही हैं और सारी मात्रा में जो है वो मिलती हैं 20 से कम पशुदन कभी भी आमें बाई के पास नहीं मिला है 20 से ज्यादा ही बैसे जो है वो देखने को मिली है भाई साब ठीक हो जी बाई साब बढ़ी है तो बाई साब गाउं का नाम बताओ इदर आ जाओ छाया में थोड़ा दूप आर नाल अपना तो बैसाब कितनी बैस रख रहे हो रहां सिस्टाइम 24 बैस आज और दो गाएं और एक भूल है जो ठीक है सब बिक्री वाड़ी है तो बैसाब पर्मानेंट इतनी बैस रहती है आपा तो जितनी बार प्याई इतनी मिली है बाई साब इस्ते जाध जाध रहती ह अब आप यह जाधा जाध रहती है तो कोई गाडियों का लोड करते हो या लोकल किसे है क्या प्यादी तो लगबक कितने दूद वाली बैस मिलेगी आपके पास और किस रेट की मिलेगी दस लीटर से ले के बैस भी लीटर तक की भैंस अपने पास और एकटर हज़ार से लेो के बीच में दस एख़ित किलो से बीष किलो दूर्द की भैंस यह कह सकते है ऐस आशी अजार aura सी 192 लाक की भैंस मिल जाएगी तो यह रेंज तो कोई बढ़ाई चाहे दस ले चाहे 50 ले सारी मिल जो फिर आप जो फिर आप देखते हैं तेहर से देखते हैं जी एक नंबर से और देखें बड़े बड़े अडर की और एक निली रावी की बैस दिखाई दे रही है बहुती शानदार देखते हैं ये एक जोटी ये ऊप ब्याइय हुए है कब तक ब्याएगी दो तीन दिन लेगी कितने की बेचनी है ये लाख 80,000 रुपे की जोटी बेचनी है ये देखें़ दो तीन दिन लेगी कितना दूद देगी बाई साब 25-26 भी निकाल सकती है 20 लीटर कहके बेचेंगे ये देखे बाई बहुत ही शांदार बड़े अडर की और बहुत ही तगड़ी जोटी है लेया बाई बहुत तगड़ा अडर जो है पिछे आप देख पा रहे हो बहुत ही शांदार बिल्कुल छोटा सींग और बहुत सुन्दर जोटी है लेयाओ भी लेयाओ ये देखे अडर की क्वालिटी वा जी वा बहुत ही शांदार बिल्कुल बिल्कुल ये भी अपने अरिये की है ठीक ठीक ये देखो जी इससे आगे देखिए दो नमबर पे जो है एक निली रावी की काफी बड़े अडर की और दूर से ही देखिए milk veine काफी मोटी मोटी जो आप चमक रही देख पाड़े होगे बाई सब ये कितने दूत वारी है सोड़ा अभी मोक्के बे त्यार है साथ दिन की ब्याई में सोड़ा लिटर दूत मोक्के बे त्यार है बेचनी कितने की है बाई सब वह क्वालिटी बैस की है डील डोलसी छोटे पैर और बहुत ही खुबसूरत यह देखिए चरणे में मस्त है ठंडी भी बहुत सारी जो बैसे हैं बहुत ठंडी होती है निली रावी की यह देखिए एक लाग और कितने की बताई एक लाग तीस जार रुपे की बेचनी है यह आप देख पारे हो बहुत ही बढ़िया लाचवाब दो बैसे एक मुर्रा की और एक निली रावी की आपा दो देख चुके हैं तीसरे नंबर पे जो बैस आपा वो देखते हैं यह वाली देखिए खड़ी खड़ी बता दो बाई साब क्योंकि हाँ यह बताओ कितने दूद बैस को खुलती हुई चलती हुई देखना चाते हो तो आप लाइव वीडियो जाके देखो और यह दो यह दरवाडी बाई साब पंदरा मोक्के पे त्यार है और कितने की बेचनी है यह एक पत्चीस की बेचनी है देखिए जी सिंखुला जरूर है लेकिन पंदरा किलो दूद बहुत होता है दो टाइम दूद बैसापा जब देखके लेते हैं तो दस किलो बारा किलो दूद पे बैसे बहुत थारी अट लग जाती है 15 की लोदूत बहुत बड़ी होता है यह जो टी वाई सब तेरा चोदा मुक्टे पे त्यार है ठीक है और यह कुण से व्यात किये वाई सब यह कितने की बेचनी है एक लाख बाइस अजार रुपे की बेचनी है ठीक है ठीक है यह देखो बाई और इससे आगे फ एक लाख दस अजार रुपे की बेचनी है बारा तेरा लिटर दूद मुक्टे पे त्यार है इस से आगे देखिए एक साफ सुत्रे अडर की फर्स्टाइमर जोटी दिखाई दे रहे यह बाई सब दूद कितना है यह मुह से दोजात अजार रुपे की बेचनी है यह देख अगे की तरफ देखना बुला देगी जोटी यह देखिए यह देखिए अडर की क्वालिटी देखिए बहुत ही बढ़िया अगर सींग ही छोटा होता तो दो डाईलाग रुपे की जोटी हो जाती यह देखिए जी दो आच्छा दिखाते की दाट साइड में आथ लग ऑंक दो है दो है मेरे को तो दीगी थोड़ थोड़ थो पक्की दो है सो परसेंट ले जाओ भई यह देखो भई चोदा किलो दूद मुक्के पे त्यार और एक लाख अठाई सजार रुपे की फर्स टाइमर कटिया आप ले सकते हो और ठाण बगएरा देखिए बहुत ही बढ़िया अडर की क्वाल्टी बहुत सींग अगर बढ़िया होता तो बाईशाब दो लाख रुपे की जोटी थी ब मतलब मनखुस हो जाओ दूद निकालेंगे इस टाइम उस टाइम अलगी मजा आता है अच्छा इतनी फोकी दार मोटी दार मतलब हर जंग ऐसे पूरी क्वाल्टी है जोटी में ठीक है जो थोड़ा है बस सींग खुला लाल लगा ले हो बाकी में और कोई कमी है नहीं किसी ठीक है ठीक है इस से आके फिर एक और साइद फर्स्टाइमर है इसमें दूद भाई सब्सक्राइब तो बिनकुल कम है अच्छा यह कितने की बेचनिया है एक लाग रुपे की दस लिटर दूदा फर्स्टाइमर जोटी पक्के अडर गी यह बाई सब खुले अगलों में कितना है बीच वाड़ों में कितना है पिछलों में अगलों में इसका दूद होगा डेड़ किलो से उपल ठोड़ा अच्छा बीच वाड़ों में सब्सक्राइब पिछे वाड़ों में सब्सक्राइब तो आज मोक्के पर दूद बताया बसीफ से आप लगा लिए आप आम तों तादी तेरा तोदा किलों होगा ठीक है और बे अगलों में पर दूद देदेगी कितने की बेचनी है बाई सब्सक्राइब एक लाख दस जारूपे की दे देंगे ठीक है ले आओ बाई ये देखो जी ये जो बड़ा सा जो आप पेट देख पारे हो बैस के दोनों साइड अगर इसको कम ठोड़ा सा राचारा डला गया होता थोड़ी तूड़ी उसमें डली गयी होती दो ही टाइम खिलाया होता तो ये पेट जो है इतना बढ़ा नहीं होता शंबल जगक्ते थोड़ा सा छोटा हो जाता लेकिन ये जो बहुत सारे अपणे पूरा दिन डलते रहते हैं बैसों के आगे उन बैसों में ऐसी ऐसी जो है बनावत हो जाती है अगर एक साल इस वैंस को अच्छे से आप संभालोगे तो इसका पेट भी जो है वो थोड़ा सा छोटा हो जाएगा और बैस सेप में आ जाएगी क्यों बाइसाब गल्थ नहीं का तो यह आगे वाली अच्छा बीच में रहेगी 13 लिटर मोके बेतियार है यह कितने की बेचनी एंगर एक लाक रुपे की यह बेचनी है लाख रुपे की रेंज की जादा है ना यह जो टी बाइस साब यह कितने की बेचनी आप 95,000 की 11-12 लीटर दूद मोक्के पे त्यार है ठीक है ये देखो जी 95,000 रुपे की जोटी आप देखवा रहे हो भाई बहुत ही बड़ी असाफ सुत्री ये वड़ी बैंस भाई साफ मोके पे 14 लीटर दूद त्यार है 14 मोके पे त्यार है ये कितने की बेचनी है भाई साफ 90,000 में 14 किलो की बैंस ले सकते हो जी देखरे पा रहे हो आप एक बड़ी सी बैंस भी रागी ये खोला है भाई साफ इसका दूद होगा भी 10-11 लेटर 10-11 मुके पे त्यार है ठीक है ये कितने की बेचनी है ये 70,000 रुपे 78,000 रुपे की देखो भाई 10-11 किलो दूद की दो बैसों के बरापर वजन है भाई सका क्यों भाई साफ ये बूरी भाई साफ ये भाई साफ दीतरी बार की है इसका पिजला तुनाता है भाई साफ अच्छा साड़े तीन थनी है तेरा मुके पे बेचनी कितने की है 90,000 रुपे की 13 लिटर दूद की साड़े तीन थनी बैस और ये जोटी भाई साफ है पहले ब्यात की आगी तो ये भाई साफ कितने की बेचनी है ये भी जो है 78,000 रुपे की 78 की ये बाखडी आगी अच्छा अच्छा ठीक है ये कितने की बेचनी है 55,000 की 16,17 इसका त्यार है ये कितने की बेचनी है ये भी 55,000 रुपे की ये देखो भई लोग एक एक लाक रुपे मांग लेते हैं भई आप आओ भई के पास 55,000 की 60,000 की गाएं लेके 50,000 की ये बुल आ गए ये भी बेचने वाड़ा है ये कितने का बेचना है 85,000 रुपे का देखो जी चार दात बुल बेचना है मामू का रिकोर्ड फादर का कुछ पता है अपने गाउं पे च्यार होगे है मा ने इसके थारम निखलेटर दूथे रख्या अपने देख्यावाड़ा है गाउं की बुल का ये बच्टा है ठीक है ठीक है 85,000 का बेचना है तो ये देखो जी आज का वीडियो कोई भी साथी बैस लेना चाहे करनाल में आया हुआ है इसार में आया हुआ है कोई बाहर से आया हुआ है आप आके भाई से अच्छी बैसे खरीद के लेके जा सकते हो आपको जगए जगए धक्के खाने की जरूरत नहीं है एक ही जगए जो है आपको इतनी सारी बैसे देखने को मिल जाएंगी कि आपका दिल खुस हो जाएगा आराम से भाई के पास रुको रहने खाने पिने की सारी सुईद्धा दो टाइम दूद देखो तीन टाइम देखो चार टाइम देखो एक ही जगए आप इतनी बैसो का दूद देखके तसली करके बैस लेके जा सकते हो फायदा उठाइए पहुंचिए भाई के पास नमबर वीडियो में चुन रहे है वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना चैनल को सब्सक्राइब कर लें फेस्बुक पेज को फोलो कर लें नमस्कार